यह पश्चाताप नामक काव्य समवेदंचील राम के रिदय का प्रस्फुटन है। बात उस समय की है कि जब राम रावन को जीत कर सीता को वापस लेकर अयोध्या में आकर सुख से रह रहे थे। उसी समय एक ऐसी घटना घटी कि एक धोबिन दस-पांच दिन पर घर रहकर घर आई तो धोबी ने उसे अपने घर में रखने से इनकार कर दिया। तब धोबिन ने कहा कि सीता जी भी तो रावन के यहाँ छे महीने रहकर आई थी और उन्हें राम ने रख लिया था। तुम मुझे कैसे नहीं रखोगे। इसके आधार पर धोबिन ने उसे रख लिया तो समाज ने धोबिका वहिशकार कर दिया। तब धुबी ने कहा कि जब राम ने सीता को रख लिया था तो धुबिन को रखने से आप मेरा भहिशकार कैसे कर सकते हैं जब ये घटना राम के कान तक पहुँची तो उन्हें इस बात की चिंता हुई कि कहीं इसके आधार पर जनता में किसी प्रकार की दुछ प्रवृत्ति न चल पड़े अतह उन्होंने गर्भवती सीता जी को तीर्थ यात्रा के बहाने भेंकर जंगल में छुड़वा दिया वहाँ पर किसी व्यक्ति ने उन्हें धर्म की भेंद बनाया और उसके पास रहकर सीता ने लव और कुष को जन दिया जब लव और कुष युवक हो गए तो राम और लक्ष्मन से उनका युद्ध हुआ जब ये पता चला कि लव कुष तो राम के ही बेटे हैं तो राम उन्हें सा सम्मान घर में रखने के लिए तयार हो गए पर सीता जी को रखने से इनकार कर दिया सब ने बहुत समझाया तब राम ने सीता से अग्मी परीक्षा देने को कहा राम के आदेशा नुसार सीता ने अग्मी परीक्षा दी और उसमें पास भी हो गई राम ने उन्हें घर में रहने के लिए बहुत मनाया पर सीता ने घर में रहना सुईकार नहीं किया और वे दीक्षा लेकर वापिस वन में चली गई बात यहीं से आरंब होती है प्रथम धर अरहंतों का ध्यान और कर जिनवानी गुणगान सदा चरणों में नित अमलान किया जिन जिनने जीवन दान नमन कर उन गुरूं को आज राम के मन की गहरी छाप राम के अंतर का आताप राम के मन का पश्चा ताप सती सीता का यह अनुताप कहूं कैसे किन शब्दों में प्रजा के मन का यह संताप समाई सीता रग रग में बस रहे रग रग में श्री राम करू में बंदन अभिनंदन रमूनित अपने आतम राम प्रजा से सुन लांचन की बात किया यदि राम चंद्र ने न्याय हुआ पर जनक सुता के साथ महा अन्याय महा अन्याय हो गई अगनी परीक्षाज खड़ा था पूरा वदसमाज शील ने रखी सती की लाज प्रेम से व्याकुल थे रगुराज सोचते थे मन में रगुवीर खड़े थे जैसे हो तस्वीर मनीशा करती तरक वे तरक हो रहे थे वे बहुत अधीर मुझे था भय की मोह में आज प्रजा के साथ न हो अन्याय इनी संकल्प विकल्पों में हो गया यह कैसा अन्याय हो गया यह कैसा अन्याय राम के जमाने से अभी तक यह बात चली आ रही है कि कोई वेक्ति यदि अपने नजदी की वेक्ति को सजा दे देता है तो दुनिया उसके गीत गाने लगती है लोग इस बात पर ध्यान ही नहीं देते हैं कि जिसको सजा दी गई है उसने अपराद किया भी था या नहीं यही बात सीता के साथ घटित हुई यद्यपी सीता ने अपराद नहीं किया था तथा पि उन्हें वनवास दे दिया गया यहां ये पंक्ति ध्यान देने लायक है कि स्वजन को दे देने से दंड नहीं हो जाता कोई महान अपने नजदी की वेक्ति को दंड देने से कोई व्यक्ति महान नहीं बन जाता महान बनने के लिए अपराधी को दंड देना चाहिए निरपराधी को नहीं न्याय करना न आवे जिसे न्याय प्रिय कहता उसे जहान स्वजन को दे देने से दंड नहीं हो जाता कोई महान किसी को कैसे दे वेह दंड सत्य की नहीं परख है जिसे बिठा कैसे देते हैं लोग न्याय के सिंहासन पर उसे दिया है निर अपराध को दंड न्याय प्रिय मुझे को मत कहना न्याय है यह अत्वा अन्याय न्याय है मुझे आज सपना प्रजाजन में कैसा अज्ञान भरा है हे मेरे भगवान चुने चाहे जिसको नेता नहीं जो उचित दंड देता किन्तु है यह कसूर किसका हमारा अत्वा जनगन का उन्होंने अपराधी को चुना किन्तु मैं क्यों कहने से बना हमारा ही है इसमें दोश हुआ जो जाने अन्जाने प्रजाजन कैसे पहचाने नहीं हम अपने को जाने जा रही वैदे ही वन में राम उद्विग्न हुए मन में करे क्या समझ नहीं आवे राम सोचे मन ही मन में उदर में था लब कुष जोडा तभी निर जनवन में छोडा प्रथम मैंने लाता तोडा आज उसने मुखडा मोडा नहीं मैं जाने ना दूँगा आज मैं उसको रोकूंगा सगदगद बोले राम नरेश रुंधा था कंठ गिराने शेश न मैंने तुमको पहचाना मुझे शोका नलने घेरा सुनो अप राधी हूँ सीते करो अप राधक्षमा मेरा करो अपराध क्षमा मेरा जब राम इस तरह शमा मांगने लगे तो सीता ने कहा इसमें आपका कोई दोश नहीं है मैंने पिछले भवो में कोई भयंकर अपराध किया होगा उसके फल में मुझे यह दंड मिला है वस्तुतह बात तो यह है कि सारे संयोग निश्चित है इस तरह सीता ने करम बद्ध परियाय की बात भी कही और कर्म के उदे की बात भी कही उपादान की बात भी कही और निमित की बात भी कही तत्व ग्यानी सीता से इस से ज्यादा और क्या अपेक्षा की जा सकती थी किन्तु सीता के साथ जो विवहार हुआ था उन्होंने जो दुख भोगे थे उनके अंतर में उनकी टीस विद्धिमान थी जो व्यक्त हो ही गई कहा इतना ही सीता ने नहीं अपराद तुम्हारा है करम फल पूरव का जानो करम बल सबसे ल्यारा है विगत भव में जो बांधे करम वही फल देते इस भव में किया होगा कोई अपराध भयंकर मैंने गत भव में उसी के फल में यह सैयोग मिला होगा ना आपका दोश करे सो भरे यही है सत्य आपका इसमे कोई न दोश अधिक क्या कहू हुआ सो हुआ अरे जाने दो बीती बात परन तु अब ऐसा कुछ करे न होवे फिर ऐसा घात आप ना करे विकल्प विशेश सभी कुछ निश्चित है सैयोग बात बस इतनी है हेनात मिला देते सत्का सैयोग इसके बाद सीता जी कहती है धोके से जंगल में छुडवा देना क्या एक यही रास्ता था कोई अन्य निरापत उपाय नहीं हो सकता था क्या ऐसा नहीं हो सकता था कि मुझे आरियाओं के आश्रम में भेज देते संतों के समागम में भेज देते तीर्थों पर भेज देते जहां मैं निरापत धर्म ध्यान करती रहते मुझे इतने दुख नहीं भोगने पड़ते इस बारे में थोड़ा तो सोचना चाहिए था यदपी सीता तत्व ज्यानी थी तथा पे रिदय के भाव मुख पर आही गए उन्होंने एक बात और कही कि जो अगनी परीक्षा आज ली गई वह अगनी परीक्षा उस दिन भी ली जा सकती थी जब आपने मुझे जंगल में एकाकी छोड़ने का निर्णे लिया था भीज देते आर्याश्रम में यही था क्या उपाय बस धर्म पालन होता रहता जरा तुम सोचो कुछ स्वय में यदी था मन में कुछ संदेह जला कर अगनी शिखा की आँच और देकर कठोर आदेश प्रभूतत प्षण कर लेते जाँच सत्य की होती है जब जाँच नहीं आती है उसको आँच जाँच का अवसर भी न दिया किया क्यों यह है असीम अन्याय हुआ जो आज उसी दिन क्यों नहीं हो सकता था हे नात नहोती मैं अनात इस तरह किन्त कुछ भी ना सोचानात किन्त कुछ भी ना सोचानात इस तरह अपनी पीड़ा व्यक्त करने के बाद सीता जी कहती है मुझे छोड़ा तो छोड़ा मुझे छोड़ने से आपको थोड़ी बहुत तकलीफ होई होगी पर यदि दुनिया के कहने से धर्म को छोड़ दोगे तो अनन्त भवों में अनन्त दुख भोगने पड़ेंगे इसलिए हे नात दूसरों के कहने पर किसी को छोड़ देने की आदत अच्छी नहीं है अरे निन्दा सुनकर मेरे नात त्यागा तुमने मुझको धर्म की सुनकर निन्दा कभी त्याग मत देना तुम उसको प्यागने से मुझको हे नात हुआ होगा थोड़ा आताप प्याग देने से आतम धर्म मिलेगा भव भव में संताप हुआ सो हुआ किन्तो अब तो जगत के वणिक वृत्ति लख कर नहीं रहना है इसमें मुझे धरूंगी जिन दीख शाहित कर धरूंगी जिन दीख शाहित कर ऐसा कह जनक सुता चल दी मा मा कह लब कुष चिल लाए वेरुंधे गले से बोले है मा हमें छोड़ कर क्यों जाए हमने क्या किया दोश जननी जो हमें छोड़ कर तुम जाती हम रहे सदा ही आज्या में क्यों कर हमको तुम बिसराती साउ मित्र भरत भीया पहुचे शत्रुग्न खड़े थे सिरनाए लोटो लोटो है जग जननी क्यों हम पर नहीं दयाए यह सुनकर सीता देवी उम्र दुस्वर में धीरे से बोली ना ते रिष्टे सब जूठे हैं इन में उलजी दुनिया भोली ना तू का तापनत अपना है ना ते ना मुझको अब भाएं ना ते ही जग के बंधन है ये सभी जगत को भरमाएं जनको निहार जग मरता है फिर बार बार देखा करता मुझको निहार लंकेश मरा तप धारेगी अब जनक सुता यह कहकर फेरी नीत्र किरा मानो सूरज की किरण मुडी निरजन जंगल की ओर बढ़ी थी देख रही सब मही खड़ी जैन मान्यता अनुसार सीता जी ने प्रित्वी मती नामक आरिका से व्रत सुईकार किये थे और वैदिक संस्कृती में माना जाता है कि सीता जी प्रित्वी में समा गई थी यहाँ पर कल्पना की गई है कि प्रित्वी मती आरिका के पास उन्होंने दीक्षा ली और वे उनमें ही उनके आश्रम में ही समा गई इसी वजा से दुनिया कहने लगी सीता जी पृत्वी में समा गई बस इसी लिए जग कहता है सीता पृत्वी में समा गई देहान तु समय तो सब कातन मित्ती में ही मिल जाता है सीता देवी काकू मलतन भी मित्ती में मिल जाता है है अरे नया पन इसमें क्या मित्ती मित्ती में समा गई सीता माता का शुधातम तो शुधातम में समा गया जन जन की आँखी भर आई पर रूम रूम हो गए खड़े सीतेश प्रभू की आँखों से टप टप दो आसू टपक पड़े वे आसू थे या मुक्तमणी या राम हृदै पर चायक थे या प्रेम लता सिंचक जल थे घन शाम राम के द्रावक थे या सीता प्रेम विसरजन था या शत्धान जलिका अरपण था दो मोती राम के मानस के सीता को आज समरपण था अब थे विचार ते राम पहो क्या जीवन जनता का मन है जनता को चाहे खुश करना तो न्याए नहीं करता जन है तो न्याए नहीं करता जन है इस थरा राम ने अश्रु पुरित आखों और रुंधे कंट से सीता को विदाये दी सीता के चले जाने के बाद राम गंभीरता से विचार करने लेगे वे सोचते हैं कि रावण ने उनका अपहरन किया इसमें उनकी क्या गलती थी यदि वे रावण के घर रही और हम उन्हें छह महीने तक नहीं छुड़ा पाए तो इसमें सीता की क्या गलती थी उन्हें छुड़ा कर हम घर ले आए उन्हें अपने घर में रखा इसमें सीता की क्या गलती थी गलतियां हमारी थी और दन उन्हें भोगना पड़ा वन में उसका अपहरन हुआ इसमें उसका अपराधन था वेह लंका में छेह मास रही पर मन तो उसका साथ न था जंगल में उसकी रक्षा का उत्तर दायत्व हमारा था इसमें उसका था क्या कुसूर उसने तो हमें पुकारा था पर हमने इसके बदले में उसको निरजन वनवास दिया क्या यही न्याय है रामचंद्र हमने इसमें क्या न्याय किया जन नायक तो उसको कहिए जो न्याय तुला पर तोल सके जन ता के मन को ना देखे बस न्याय नेत्र ही खोल सके जो न्याय नहीं कर सकता वह कैसा अधिकारी शासन का परित्यकता भी फटकार सके वह राजा नहीं प्रजाजन का यद न्याय पक्ष अपना सच हो चाहे जन गण वे द्रोह करे चाहे सुमेर भी हिल जाए पर नहीं न्याय से वीर फिरे लोकापबाद से डर करके है सत्य छिपाना का यरता किसकी जग निंदा नहीं करे निंदा से डरना पामरता बहुमत का कहना सच्चा है बहुमत कह दे के पाप करो क्या पाप न्याय कहलाएगा तो दीन हीन असहाय मरो सीता सतीत्व में शंका थी तो क्यों उसको में घर लाया सीता यदि परम पुनीता थी तो क्यों जनमत से घबराया जनता क्या जाने सीता को शायद उसको विश्वास नहो मुझे को था जब पूरा यकिन क्यों मुझे को अब संताप नहो सीता सतीत्व का जनता को विश्वास दिलाना था मुझे को जो अगमी परिक्षा आज हुई स्वीक्रत होती उस दिन उसको जब किसी न्यायले में कोई केस चलता है और कोई कानून उसका समाधान नहीं दे पाता है तब वैसे ही केसों में पहले किसी बड़े न्यायले ने कोई फैसला दिया हो तो उस फैसले को नजीर के रुप में पेश किया जाता है धोबिन के रिदय में सीता से कोई द्वेश नहीं था उसने सीता पर कोई आरोप नहीं लगाया था वे तो स्वेम संकट में थी उसका तो घर उजड रहा था वे तो घर में रहना चाती थी धोबी का भी घर उजड रहा था उन्होंने जो कुछ किया, वे सब अपने बचाव के लिए ही किया, सीता या राम के विरोध में कुछ नहीं किया इसलिए राम चंदर जी कहते हैं, कि मेरे रिदे में उनके लिए कोई रोश नहीं है बात यह है कि सीता रावन के घर में रही थी और उसे अपने घर में रखना यदि अपराद है तो वह अपराद मैंने किया क्योंकि मैंने ही उसे लाकर घर में रखा था वह जबर्दस्ति नहीं आई थी उसका दंड मुझे मिलना चाहिए था लेकिन हमने दंड जानकी को दिया कोई महिला किसी दूसरे के घर में अपनी मरजी से महीनों रहकर आई है या उसका अपहरन हो गया है और उसे जबरदस्ती रखा गया है ये दो घटनाएं बिलकुल अलग-अलग हैं सीता को जबरदस्ती रावन के यहां ले जाया गया था इसलिए धोबिन के उधारन को तभी तो उसकी सीता के साथ तुलना होगी यदि हम यमाने कि धोबिन तो अपनी मरजी से गई थी तो सीता के साथ उसकी तुलना नहीं हो सकती क्योंकि दोनों घटनाय समान नहीं है इतनी सी बात इतने बड़े न्यायधीश नहीं समझ पाए यह कलपना से बाहर की बात है और यदि दोनों ही जबरदस्ती ले जाई गई थी तो क्या जबरदस्ती ले जाई जाने वाली महिला के साथ ऐसा विवहार किया जाना चाहिए इस बात पर वे गंभीरता से विचार कर रहे हैं और अपनी गलती स्वीकार कर रहे हैं देना नजीर न्याया लएने तो है कोई अपराद नहीं अपने बचाव में कुछ कहना क्या जन जन का अधिकार नहीं आदर्श राम थे पतियों के उनकी नजीर दी पतियों ने आदर्श जान की सतियों के उनकी नजीर दी सतियों ने इस जब में अपनी रक्षा में सारी दुनिया देती नजीर धूबिन ने अपनी रक्षा में सीता की दी थी बस नजीर आरोप जान की देवी पर उसने तो नहीं लगाया था उसने तो घर में रहने का अपना अधिकार जताया था हम धूबिन को बद नाम करें इसमें उसका कुछ दोश नहीं उस पर भी था संकट भारी सीता पर कोई रोश नहीं सारा अपराध हमारा है धूबी धूबिन का दोश नहीं कह रहे राम मेरे मन में धोबी धोबिन पर रोश नहीं रावण के घर में रही हुई सीता देवी को वर्शों तक रखा था सादर्मान सहित हमने ही तो अपने घर में घर में रखना अपराध यदी तो यह अपराध हमारा है पर दंड जान की को देना कैसा यह न्याए हमारा है अब राम चंदर जी और गहराई से सोचने लगे हैं कि हमने जो कुछ किया है उसका जगत पर क्या असर पड़ेगा क्या हमने जगत को यह संदेश नहीं दिया है कि जो भी सीता जैसी नारी हो उसे जंगल में छुड़वा देना चाहिए और जब तक वह अगनी परिक्षा न दे अगनी में अपने को न जोग दे तब तक उसे अपने घर में नहीं रखना चाहिए वे कहते हैं कि मैं चूक गया मैंने सीता जी के साथ अन्याय किया है मैंने उन्हें ज्वाला में भी जोका और जंगल में भी छोड़ा जबकि धोबी ने ऐसी गलती नहीं की न तो उसने धोबीन को ज्वाला में जोका और नहीं उसे जंगल में भीजा तू हमने नहीं दिया है क्या ऐसा संदीश जगत जन को छुडवा दे जन निर जनवन में एका की ऐसी नारी को छुडवा कर सिता देवी को जंगल में हमने धोबी को मानो चैलेंज किया अब तुम जंगल में छोड़ो धोबिन को हमने जुपा निर दै होकर सिता देवी को ज्वाला में अब तुम भी क्यों हो दासीन धोबिन को जुपो ज्वाला में पर अगन परिक्षा बिन घर में रख कर धोबी ने न्याय किया पर मैंने सिता को तज कर अन्याय किया अन्याय किया अब क्यों मुझको संताप न हूँ केवल मैं ही अपराधी हूँ एशो का नल तु जला मुझे मैं इसी सजा का भागी हूँ है विधि मैंने अन्याय किया पर तु अन्याय नहीं करता मेरे अपराध दंड में भी तु अरे देर क्यों करता है तु खूब जला शो का नल मेरे बंधु दया क्यों करता है मैं शो का नल में जल जल कर निश्कीट सुवर्ण खरा हूँगा जितना जल सकू जलू है विधि पर जन भय पूर्ण जला दूँगा सीता अब तक परित्यक्ता थी पर हूँ आज में परित्यक्त सुन लू ही जन जन कान खोल में करता हूँ सकष्ट ब्यक्त अब तक तो समझा था मैंने नारी ही होती परित्यक्त अन्याए देख कर पतिवर का हो जाती वह नर से विरक्त नारी का यह वैराग्य प्रेम कर देता नर का बहिशकार जिसको जग कहता है अब ला सब ला हो जाती शीलधार नर जीता हर दम नारी से रखता है उस पर स्वाधिकार करतव्य मुखिनारी पाकर करतव्य मुखनर गयाहार इस प्रकार अपनी हार स्विकार करने के बाद रामचंदर जी कुछ पिछली बाते याद करते हैं और सोचते हैं कि देखो परिस्थितियां कितनी बदल गई है एक दिन वह था जब मैं सीता को समझाता था और आज यह दिन आ गया है कि सीता मुझे समझाती है जब सीता को मैं समझाता उस दिन की याद मुझे आती पर आज देखता हूँ लटा है सीता मुझे को समझाती नर नारी से पैदा होता उससे पाता है नेहमान पर अहंकार से भरा स्वयम जग जननी का करता अपमान नारी क्या क्या ना कर सकती करता हो जिसका नर महान दोलों होए जब करम वीर तब जग होता आदर्शवान नारी को मल को को मल है पर निष्ठुर को निष्ठुर महान नर के अनुरूप रही नारी जाना मैंने नारी विधान राजा की नारी रानी है तू महराजा की महरानी नट की नारी को नटी कहे मिश्रा की नारी निसरानी दरजी की नारी दरजिन है तो सेठ की नारी से ठानी ठाकुर की नारी ठकुराईन मैं तर की नारी मित्रानी मुझसे निर्मोही की रानी होवेगी निश्चय निर्मोही सीता का है अपराध नही नर होता जो नारी सोही अब रामचंदर जी सूषते हैं कि पहले मैंने उसे छोड़ा था अब वह मुझे छोड़कर चली गई लेकिन दोनों के छोड़ने में कितना अंतर है मैंने तो उसको असहाए अकेली जंगल में छोड़ा और वह मुझे भाई बंधों के बीच में छोड़कर जा रही है अरे नारियां कितनी महान होती हैं कि अच्छी अच्छी संतानों को पैदा करके जिन्होंने उन्हें बहुत तकलीव दी है उनको ही सौप कर चली जाती है सीता ने लवकुष जैसे बेटे पैदा किये और मुझे दे कर चली गई छोड़ा था सीता को मैंने असहाय अकेली कानन में मुझे को सबंधु वेह छोड़ चली क्या मृदुता है नारी जन में नारी कितनी है त्याग शील नरतनों को पैदा करके जो उसको देवे त्रास महा चल देती उसको दे करके सीता ने लवकुष महावीर निर्भीकस सुन्दर सुत जाए जिनको देखो रण प्रांगण में ना लक्षमर राम जीत पाए ऐसे इन लवकुष बेटों को अप राधी को अरपित करके शोकार्त पती को त्याग सती बन गई वीर अबला बन के कई भगवन का अप वाद करें पर उनको त्याग न देंगे हम यदि निंदक साधू को निंदे तो क्या असाधू कह देंगे हम सज्जन सज्जन ही रहे किन्तु हम ही दुर्जन कहलाएंगे को आको से यदिशतक बार तो नहीं पशू मर जाएंगे तो नहीं पशू मर जाएंगे तो नहीं पशू मर जाएंगे रामचंदर जी बहुत गंभीरता से इस बात पर विचार करते हैं कि यदि सारी दुनिया मेरा अपवात करती तो क्या जानकी मुझे छोड़कर जंगल में चली जाती अत्वा मुझे वनवास दे देती यदि वे ऐसा नहीं करती तो मैंने जो किया क्या वे समझदारी का काम है इस जगत में ऐसा कौन व्यक्ति है जिसकी कोई आलोचना न करता हो ऐसा कौन दर्शन है धर्म है जिसके आलोचक इस दुनिया में न हो आलोचना सुनकर क्या हम सभी दर्शनों को छोड़ देंगे सभी महापुरुषों को छोड़ देंगे और प्रशन सा सुनकर चाहे जिसको अपना लेंगे मेरा अपवाद जगत करता क्या छोड़ जान की लेती चल यदि नहीं कहो फिर तुम ही राम क्या नहीं मूर्खता यह केवल जिसका आलोचक कोई न हो ऐसा दर्शन या महापुरुष इस जगती तल में दुरलभ है जो सर्वमान्य हो महापुरुष तो क्या हम सभी दर्शनों को निंदा के कारण तज देंगे तथा प्रशनसा के कारण चाही जो कुछ अपना लेंगे निंदा करने से मात्र नहीं मैं कभी धर्म को छोडूँगा जग कर दे चाहे वहिशकार भगवान से मुखना मोडूँगा लोकापवाद के कारण ही सीता को मैंने क्यों छोड़ा पाखंड नहीं क्या यह मेरा जिस तरह के स्थिती से राम चंदर जी गुजर रहे थे उस स्थिती में रस परिपाक की दृष्टी से तीन स्थितियां होती हैं पहले संदलाप फिर विलाप और उसके बाद प्रलाप जब सीता और राम की चर्चा हो रही थी पहसन लाप था जब सीता चली गई और राम अंदर में दुखी हो रहे थे विलाप कर रहे थे वह विलाप की स्थिती थी और जब विलाप की स्थिती में व्यक्ति उस अवस्था में पहुँच जाता है उसका मानसिक संतुलन बिगड जाता है तो वह प्रलाप करने लगता है अब रामचंद्र जी प्रलाप के स्थिती में आते जा रही है वे कहते हैं हे लक्षमन तुम क्यों चुप हो तुम तो अन्याई राजाओं का मद मर्दन करने वाले मैं अन्याई सिद्ध हो गया हूँ तुम मेरे विरुद्ध खड़े क्यों नहीं होते अपने बेटों से वे कहते हैं हे लव और कुश लक्षमन तो कुछ बोलते ही नहीं है वे तो चुपी साध कर बैठे हैं पर तुम आज से मुझे पिता मत कहना क्योंकि तुम जैसे वीरों का पिता होने लायक मैं नहीं हूँ चुप क्यों हूँ आज सुनू लक्षमन दिखारों मुझे को बार बार अन्याई भूपति को पाकर करते क्यों ना तुम असी प्रहार तुम तो अन्याई निपगण का मद मर्दन करने वाले हूँ पर आज हो गया क्या तुम को जो चुप पी साधे बैठे हो मैं नहीं तुम्हारा भाई हूँ मैं हूँ अब अन्याई नायक अन्याई के अपराध दंड के हे तु चलाओ तुम शायक पर आज दया क्यों करते हो तुम समझ मुझे अग्रज भ्राता यह पक्षपात क्या नहीं अनुझ अन्याई से तोड़ो नाता मेरे बेटे सीता सपूत सुन लो तुम मेरी एक बात लक्षमण दो कायर हुए किन्तु मुझे को मत कहना कभी तात मैं अन्याई क्या कहलाओ ऐसे वीरों का पिता आज सब सूना सूना लगता है रासाद खंड हर से लगते अम्रित भी विशसा लगे आज सब भोग व्याल समहें डस पे सीते तुमसे ही पूछ रहा निर्दय कहूं अत्वा सदे माना मेरा ही है कसूर क्या शम में नहीं अपराध प्रिये नहीं नहीं मैं भूल गया सीता निर्दय होकर तुमको त्यागा न्यायों चित दंड नहीं भोगूं तो फिर अन्याय महा होगा छू कर तुमको अपवेत्र करू यह होगा मेरा पागलपन तुम अगनिश खाओ मैं तप कर पाचो की चिरंतन उजलापन जाओ जाओ सीते जाओ मैं आज तुम्हे ना रोकूंगा अपनी करनी का पुरस्कार पाकर मैं उसको भूगूंगा प्रलाप करते करते उन्हें अपने पिछले वनवास की याद आती है और वे सोचने लगते हैं कि माता कैकई की क्या गलती थी कैकई ने अपने बेटे का भला चाहा था उसके लिए राज चाहा था हर मा अपने बेटे की भलाई चाहती है ऐसी कौन मा होगी जो यहना चाहे कि उसका बेटा उचे से उचे पद को पाए तदर्थ जो भी प्रत्न उसे करना पड़े वह करती है कैकई ने तो हम जैसे धीर वीर राजकुमारों को वन भीजा था उनकी तुलना में मैंने असहाए अकेली नारी को गर्भवती नारी को एका की जंगल में छुडवा दिया कैकई ने वनवास दिया था धीर वीर नर को पाकर उसको दुष्टा निरदया कहें जो नर रतनों की रत ना कर जिसने वेरागी भरत राज से वीर सुसंदर सुत जाए पर पुत्र प्रेम में अन्धी होकर विगत धरों हर बर पाए मैंने अब लान गामिन को एका की जंगल में छोड़ा करकश शब्दों का है अभाव जो कुछ कह दो मुझे को थोड़ा अब वे सोचते हैं कि जब मैंने शीलवती सीता जी की अगनी परिक्षा ली तो मुझे भी अगनी परिक्षा देनी चाहिए इस तरह वे स्वैम अगनी परिक्षा देने को तयार हो जाते हैं और कहते हैं कि सीता जी का कुंड तो जमीन में था मेरा कुंड मन मंदिर में होगा सीता जी के उस कुंड में सूखा काश्ट भरा था और मेरे इस कुंड में मेरा शरीर ही जलने को तयार होगा सीता के कुंड में तो अगनी लगाई गई थी और उनका तो अगनी का जल हो गया था मैंने भी मन में शुकागनी लगाई है और आखों से आशु की बूंदे बरस गई है इस तरह सीता जी ने जिस प्रकार अगनी परिक्षा देकर अपनी पवित्रता दिखाई थी उसी प्रकार मैंने भी दिखादी वे आगे कहते हैं कि हे सीता मैंने तेरी पवित्रता का प्रमान पाया था तो तुझे अपनाना चाहा था अब तुमने मेरी पवित्रता का प्रमान प्राप्त कर लिया है तो मुझे क्यों नहीं अपनाती हो इस तरह वे प्रलाब कर रहे हैं जब शीलवती सीता देवी की अगनी परीक्षा मैं नेली तो अब मुझको भी देना है भारत वासी जन सुन लो जी सीता का कुंड मही में था मेरा होगा मन मंदिर में उसमें था सुखा काश्ट भरा मेरा तन ही होगा इसमें उसमें अगनी सुलगाई थी मैंने शोका नल लगा दिया जब कूदी खुंड में सीता जी अगनी ने भी जल बाहा दिया अगनी को अमन सलिल करके उसने पवित्रता दिखला दी मैंने शोका अगनी लगा मन में आसू की बूंदे ढुल का दिया तेरी पवित्रता का सीता मैंने प्रमान जब पाया था अप राध समझ करके अपना तुमको अपना ना चाहा था मेरी पवित्रता पा करके क्यों ना अप राध बुलाती हूँ कह दो सीते तुम साफ साफ मुझको अब क्यों भरमाती हूँ मुझको अब क्यों भरमाती हूँ इस प्रकार प्रलाप की स्थिती में पहुचे हुए राम एकदम कहने लगते हैं कि हे राम तु कैसी बाते कर रहा है अरे सीता की अगनी परिक्षा से एक मात्र यह ही सिद्ध नहीं हुआ कि सीता पवित्र है बलकि मैं अन्याई हूँ यह भी सिद्ध हो गया है जिस आदमी का अन्याई प्रमानित हो गया हो उस आदमी के रिदय में पवित्रता कैसे हो सकती है इसलिए पवित्रता की बाते करने से क्या लाब है यह गूँज उनके रिदय में बार बार गूँजने लगी के अन्याई प्रमानित हो जिसका कैसी पवित्रता उस जन में चारो ओर से उन्हें आवाजें आने लगी कोई बोल नहीं रहा था फिर भी जमीन में से जहां देखो वहां से अगनिकुंड की ज्वालाओं में से यही आवाज आ रही थी के अन्याई प्रमानित हो जिसका कैसी पवित्रता उस जन में ही राम राम तू बता राम क्या सोच रहा है तू मन में अन्याई प्रमानित हो जिसका कैसी पवित्रता उस जन में श्री राम चंदर धया स्थल में यह गूंज उठे प्रतिछिन चिन में अन्याई प्रमानित हो जिसका कैसी पवित्रता उस जन में दिख दिगंत में गूंज उठे अर गूंज उठे सारे नभु में अन्याई प्रमानित हो जिसका कैसी पवित्रता उस जन में रे अगन कुंड के ज्वालाओं के स्वर में थी आवाज यही कह रही पगतले पड़ी हुई जग थात्री यह पार्थिव्य मही जिस तरफ ने त्रून के जावे यही देख बस पाते हैं अन्याई राजा को पाकर निर्दोश सताए जाते हैं लिखने वाला है नहीं कोई अक्षर भी नहीं दिखते थे पर बाच रहे थे रामचंडर कहते बस सीते सीते थे अंत में वे कहते हैं कि फैसला तो हो ही गया है कि सीता निर्दोश है और मैं दोशी हूँ अब तो बात दंडे विधान की है इसलिए वे कहते हैं कि हे जनता के लोगों आस तक तुम मुझे आगे और सीतार को पीछे याद करते रहे हो लोग में भी ऐसा ही होता है कि पती आगे चलता है और पत्नी पीछे पीछे जब शादी होती है तो शादी के छे फेरों में पत्नी आगे होती है और पती पीछे और साथ में फेरे में पती आगे होता है और पत्नी पीछे ऐसा लगता है कि जैसे पत्नी की जीत हो गई हो क्योंकि वे छे फेरों में आगे रहे लेकिन भाई उसका अर्थ यह है कि छह फेरू तक आदमी औरत के पीछे चकर काटता है और छटवे के बाद औरत आदमी के पीछे चकर काटने लगती है यह मात्र एक फेरे की बात नहीं है बलकि अब सारे जीवन भर पत्नी को पती के पीछे जाना है राम कहते हैं कि अब मैं जनता से अनुरूद करता हूँ कि जब आपस में मिलो तो बोलना सीता राम सीता को पहले याद रखना और मुझे बाद में इस तरह वे जनता को यह आदेश देते हैं कि भाई मेरे लिए सबसे बड़ी सजा यही है कि सीता अनुगामी हुए राम सीता निर्दोशी सिद्ध हुई मैं ही हूँ दोशी सिद्ध आज पहले सीता परित्यक्त हुई परित्यक्त हुआ फिर रगुराज अब तक मैं आगे रहा और सीता अनुगा मी रही सदा सीता आगे अब हुई राम उसके पीछे है सुनो प्रजा कहना भारत मा के सपूत जब मिलो परसपर सीता राम जिससे तुमको नित याद रहे सीता अनुगा मी हुए राम साकेत प्रजा के गुझे स्वर सीता सी नहीं और अन्या हे जगत पुझ सीता धन्या सीता धन्या सीता धन्या ना राम चंद्र सा राजा भे अब तक जगती में हुआ अन्या जै राम चंद्र से राजा के शतबार धन्य शतबार धन्य यद्पी राम ने सपष्ट आदेश दे दिया था कि आपस में मिलो तो सीता राम बोलना फिर भी जब लोग आपस में मिलते हैं तो राम राम ही बोलते हैं क्योंकि जन्ता के रिदय में राम बहुत गहराई से बसे हुए हैं यद्पी राम की इतनी निश्ठुरता सामने आ गई फिर भी जन्ता उनसे विरक्त नहीं हुए ऐसा क्यों हुआ? इसका एक मात्र कारण यह है कि भारतवासी लोग दूसरों के गुणों को ही ग्रहन करते हैं, अब गुणों को नहीं इसलिए रामचंद्र जी के गुण ही उन्हें दिखाई दिये, अब गुणों के तरफ उनकी द्रिष्टी ही नहीं गई इस प्रत्वी तल की जन्ता के हैं रूम रूम मेर मेराम, रग रग में समाहित है सीता, पर कहते हैं सब राम राम घटनाए बासी हो जाती पर कथा नहीं होती बासी इस दुविधा से कब उब रेंगे करताव व्यनिष्ट भारत वासी भारत वासी गुण ग्राही हैं वे अब गुण अन्देखी करते ए यही बजह की वे हर दम सब के सद गुण ही अपनाते इस तरह इस कावे में राम के निष्ठु रिदे को नहीं बलकी समवेदन शील रिदे को प्रस्तुत किया गया है यद्यपी राम भी जैन दर्शन में भगवान महावीर के समान अरहंत बने और मोक्ष गये हैं इसलिए वे चौबीस तीर्थंकरों के समान ही पूज्य हैं लेकिन जैन दर्शन की विशेशता यह है कि वह किसी को राज्यावस्था में भगवान सुईकार नहीं करता अरहंता वस्था को प्राप्त होने पर ही भगवान मानता है इसलिए कवी ने यहां लिखा है कि हम अरहंत राम के भक्त है बालक राम के नहीं राजा राम के भी नहीं ये गलतियां राजा राम से हुई होंगी अरहंत राम से कोई गलती नहीं हुई है वे हमारे लिए अरहंत भगवान महावीर के समान ही परम पूज्य हैं यद्पी राम हमारे लिए भगवान महावीर के समान पूज्य है फिर भी जैन दर्शन में आराधना तो अपने आत्मा की ही की जाती है महावीर की भी नहीं, राम की भी नहीं इसलिए कभी कहता है कि हम पुजारी तो राम के हैं फिर भी आराधना तो अपने आत्मा राम की ही करते हैं और प्रार्थना करते हैं कि हम निरंतर अपने आत्मा में ही लीन रहें इस प्रकार अंत में अपने आत्मा में लीन रहने की भावना के साथ यह का अव्यसमाप्त होता है परिहन्त राम के परमभक्त हम आत्म राम के आराधक जिन्वाणी सीता के सपूत भगवान आत्मा के साधक भगवान आत्मा के साधक द्रोगधाम आत्मा के साधक निजवातम में ही रहे लीन है यही भावना भवनाशक